नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपने channel JK student point updates में। आज की वीडियो में बात करेंगे जम्मू यूनिवर्सिटी से अंडर B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर्स और 3rd सेमेस्टर्स के रेगुलर और प्राइवेट्स के एग्ज़ाम जो होने वाले हैं ऑनलाइन तरीके से, वो Online Exam कैसे देने हैं स्टेप टू स्टेप इस वीडियो में बताने वाले हैं। आपको बता दें कि, अ, स्टेप टू स्टेप वीडियोज़ हम ऑलरेडी एक डाल चुके हैं, बट उस वीडियो में इतना क्लेरिफाई नहीं हुआ। ये हमारा आखिरी वीडियो होगा और इस वीडियो को देख देख के ही आपको Online Exam देने हैं। अगर आप लोग इस वीडियो को देख लेंगे तो आपको Online Exam काफ़ी ईजी लगेंगे। आप लोग इस वीडियो को नहीं देखेंगे तो आपको Online Exam में दिक्कत हो सकता है। According to notification, according to guidelines, according to revise date sheets यहाँ पे बात करने वाले हैं। आप लोगों को बता दें कि B.Ed वाले फिलहाल सीनियर स्टूडेंट्स हैं, प्रॉपर तरीके से अंडरस्टैंड करते हैं, बट फिर भी कंफ्यूजन जम्मू यूनिवर्सिटी डाल ही देती है। इस बार Online Exam हो रहे हैं, ब्लेंडेड मोड सिस्टम रखा हुआ है। आपको 66% यानी कि, अ, जो आपका एग्ज़ाम होगा ऑनलाइन और बाकी आपको वाइवा देना पड़ेगा। सबसे पहले आप लोगों को फ्रंट पेज की आवश्यकता पड़ेगी। ऐसे थोड़ा और बताता हूँ, फिर प्रैक्टिकल करके बताऊंगा। सबसे पहले आपको फ्रंट पेज फिल करना है। फ्रंट पेज फिल करने के बाद आपको ए फोर साइज शीट्स पर लिखना शुरू कर देना है। सबसे पहले ध्यान से सुने, सबसे पहले सुबह उठ के आपको, कल 23 तारीख है, कल 3rd sem वालों का पेपर है, बाकी वो बात अलग करेंगे। सबसे पहले आपको एक काम करो, सबसे पहले हमारा इंस्टाग्राम पेज फॉलो करो। जो इंस्टाग्राम चलाता है, जो इंस्टाग्राम नहीं चलाता उसको कोई ज़रूरत नहीं पेज फॉलो करने की। इंस्टाग्राम की बात करें, इंस्टाग्राम की बात करें तो इंस्टाग्राम पेज का नाम है, ये देखते हैं JK Student Point Desi Boy, follow करो, 6000 बच्चे फॉलो करें। फॉलो करने के बाद आपको दिखना है स्टेटस। स्टेटस में आपको सामने दिख जाएगा, स्टेटस में हमने अलर्ट लगा दिया है आज। जैसे B.Ed का पेपर आएगा तब भी अलर्ट लगाएगा, हर पेपर के पहले दिन अलर्ट यहाँ पे आएगा। Alert B.Ed 3rd sem students 23 मई को Online Exam होने वाले हैं। ये एग्ज़ाम रेगुलर और private methodology of English, Hindi, Dogri, Sanskrit, Punjabi, Urdu का है। अटेंडेंस का लिंक, क्वेश्चन पेपर का link, how make PDF, how send paper on Gmail, all information timely आपको मिलेगी कहाँ पे, टेलीग्राम ग्रुप में। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा। बाकी टेलीग्राम ग्रुप कैसे ज्वाइन करना है, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको सर्च करना है क्या, काफ़ी बच्चों ने डाउनलोड नहीं किया होता है, टेलीग्राम। टेलीग्राम प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। एक व्हाट्सएप भी होता है ये, इसको ओपन कर लेना। यहाँ पे अपना नंबर, प्राइवेसी वगैरह लगा के आपको इसमें सर्च करना है JK Student Point Desi Boy college वाला। 5000 बंदे जुड़ चुके हैं, इस ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है। इस ग्रुप में मैंने पर्सनल जहां पर B.Ed वालों के, यहां पे हम आपको क्वेश्चन पेपर का मॉर्निंग को ही आपकी अटेंडेंस जो है, मतलब क्वेश्चन पेपर कब शुरू होगा, आपको क्वेश्चन पेपर लगभग 11 बजे के आसपास, डेट शीट देख लें पहले। आपको बता दें कि B.Ed की रिवाइज डेट शीट्स आई है। डेट शीट्स दिखा दें तो आप लोगों का सबसे पहले 3rd sem का पेपर है ना। ये वीडियो दोस्तों लंबा हो सकता है, 15 मिनट्स के आसपास का वीडियो हो सकता है, इस वीडियो को जरूर देखना है। और जब आप लोग Online Exam देंगे ना, स्टेप टू स्टेप देख के ही पूरा बताएंगे। ये डेट शीट्स के मुताबिक बताएं तो आपकी 3rd semesters के एग्ज़ाम जो हैं रेगुलर और प्राइवेट्स के 23 मई से शुरू होने वाले हैं। आप लोग इस वीडियो को इतना शेयर करो ताकि सारे के सारे स्टूडेंट्स उस ग्रुप में आ जाएं। अगर आप लोगों को ग्रुप सेटिस्फाई नहीं लगेगा तो आप अपने एग्ज़ाम दे के ग्रुप से बाहर भी हो सकते हैं। उस ग्रुप का काफ़ी बेनिफिट्स है, जहाँ पर गवर्नमेंट जॉब अपडेट्स आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जाती है, latest updates, in future updates और पूरा जानकारी उस ग्रुप में मिलती है। ग्रुप काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जस्ट हमने अभी फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर्स के Online Exam कंप्लीट करवाए हैं। अब हम B.Ed वालों का भी प्रोसेस कंप्लीट करके ही अपना काम कंप्लीट करेंगे। बाकी मंडे को 23 को इनका ये एग्ज़ाम है मेटोलॉजी का, स्टेटस लगाया था ना, और 24 को इनका ये है, और फिर 25 को, बस 3 दिन इनके एग्ज़ाम है। तीनों दिन हम कार्रवाई करेंगे। जितने ज़्यादा स्टूडेंट्स होंगे ना ग्रुप में, इतना आप लोग डिस्कशन कर सकेंगे आपस में। जो क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा हम नेट से निकाल के आपकी मदद करेंगे। इसलिए क्योंकि आप लोग आपस में भी साथ में इन्होंने इंस्ट्रक्शन दी हुई, यानी कि नकल वगैरह नहीं चलेगी, क्योंकि ये नीचे इंस्ट्रक्शन दी है, इन्होंने बोला है साफ साफ, या ओनली दो, इन्होंने साफ साफ बोला है कि इंटरनेट वगैरह यूज़ नहीं करना इतना, इन कॉपी पेस्ट नहीं चलेगी। इनका use of unfair means copying directly from book, इनका मतलब होता है कि एक कॉपिंग मतलब कि डायरेक्ट बुक से नहीं लिखना, थोड़ा लिखना तो बुक से ही है बट घुमा फिरा के थोड़ा आगे पीछे से थोड़ा बहुत अपना जोड़ जाड़ के। Internet source plagiarism extra shall lead to strict action as provided in the text, यानी कि इंटरनेट वगैरह से अगर बिल्कुल अगर आप बोलेंगे ना कि सीधा नेट से निकाल के वहाँ पे छाप देना, वो नहीं चलेगा। अगर कुछ क्वेश्चन नहीं मिल रहा फिर भी आप लोग नेट से निकालें और आगे पीछे करके लिखोगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं। बाकी सबसे बड़ा क्वेश्चन है आपको कितना रिगार्डिंग, बाकी आप लोगों ने इंस्ट्रक्शन तो पढ़ ली होगी। 20 नंबर का आपका 20 नंबर का जो है वाइवा होने वाला है और पेपर आपका रहेगा 40 का, 60 नंबर का आपका पेपर होगा। बाकी आपको बता दें कि आपको क्वेश्चन आएंगे, थ्योरी पोर्शन will weightage 8 marks on each question, 5 question आएंगे और 8 नंबर का एक पेपर होगा। टाइम कितना मिलेगा, टाइम आपका वहाँ पे क्वेश्चन पेपर भी लिखा होगा। क्वेश्चन आपका पेपर कितने बजे स्टार्ट होने वाला है, 11:30 बजे पेपर स्टार्ट होगा और पेपर का लिंक जो है वो काम करना शुरू होगा कितने बजे, ग्यारह बज के पंद्रह मिनट्स पर। 11 बजे आपको क्वेश्चन पेपर का लिंक हम प्रोवाइड करवा देंगे। क्वेश्चन पेपर का लिंक जम्मू यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट्स पर अपडेट्स होगा और आपको बता दें कि वो लिंक आपके अपने कॉलेज वाले भी भेजेंगे। अगर कॉलेज वाले नहीं भेजते तो JK Student Point के टेलीग्राम ग्रुप में आपको लिंक मिल जाएगा। सबसे पहले आपको अटेंडेंस लगाने का लिंक सुबह ही हमारे ग्रुप में मिल जाएगा। सुबह 8 बजे आपकी अटेंडेंस शुरू हो सकती है और ये अटेंडेंस 12:30 बजे के आसपास रहेगी। अटेंडेंस लगाने के लिए आपको अपना रोल नंबर या यूनिवर्सिटी आईडी जो होगी रोल नंबर के ऊपर वो लगाएंगे। उसके बाद आप लोगों को अटेंडेंस पर क्लिक करोगे तो आपके पास एक ऑप्शन आएगा। एक मिनट वेट करो, दिखाई देता हूँ प्रैक्टिकल करके। फर्स्ट का भी सेम सिस्टम है।
सबसे पहले ज़रूरी होगी आपकी अटेंडेंस। जो बच्चा अटेंडेंस नहीं लगाएगा वो फेल होगा। ऑनलाइन ही अटेंडेंस लगेगी। पहले देखिए आप लोग देख सकते हैं यहाँ से हम पहले अंडर ग्रेजुएट्स के थर्ड और फिफ्थ सेम की अटेंडेंस वगैरह लगवा रहे थे। अटेंडेंस के लिंक देख सकते हैं उनके, वो कैसे लगाते थे, वो ऐसे क्लिक कर रहे थे अटेंडेंस पर। ये देख सकते हैं क्रोम में ओपन करना है। वैसे B.Ed वालों का भी अलग से फिलहाल इंटरनेट हमने बंद करके रखा है, इंटरनेट हम ऑन करें थोड़ा सा, बाकी आपको दिखा देंगे। तो वीडियो लंबा बनेगा दोस्तों, इसलिए आपको देख सकते हैं यहाँ पे अटेंडेंस लिंक की बात करें तो ये 3rd semester वालों में B.Ed का भी करूँगा। ये देख सकते हैं वो ऐसे अटेंडेंस लगाते हैं, जैसे क्लिक करते थे अपनी अटेंडेंस सेलेक्ट सेमेस्टर, ये उनके लिए ये ऐसे करते थे सी बी सी एस एन का, फिर इस तरह का आता था, फिर स्टूडेंट आईडी डालते थे, यूनिवर्सिटी रोल नंबर और क्लिक हर अटेंडेंस पर क्लिक करते थे। तो सेम इसी तरह से आप लोगों का भी सिस्टम होगा, बट आप लोगों को अभी आपको बता दें कि ये है B.Ed वालों का लिंक अटेंडेंस का। क्वेश्चन पेपर का लिंक अभी अपडेट होगा और फिलहाल ये 3rd sem attendance का लिंक है, ये अपडेट कल ही होगा। अब अगर इस लिंक को हम ओपन करेंगे ये ओपन नहीं होगा। यहाँ पे ये साइट्स अभी अपडेट नहीं हुई है, ये सुबह मॉर्निंग को ही अपडेट होगी 8 बजे के आसपास। हम चेक करते रहेंगे, जैसे अपडेट होगी उसी समय आपको B.Ed में आपको टेलीग्राम ग्रुप में अपडेट्स कर दिया जाएगा। जल्दी से टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लें, आपको बेनिफिट्स मिलेगा। बाकी आपको ये बना दिया, आप सबसे पहले अटेंडेंस लगाओगे सुबह 8 बजे के आसपास और सवा ग्यारह बजे आपको पेपर मिल जाएगा और साढ़े ग्यारह बजे से लेकर पेपर लिखना शुरू करोगे और पेपर लिख के आप पीडीएफ बनाएंगे कब एक्स्ट्रा, जब जितना टाइम क्वेश्चन पेपर लिखा होगा उससे आधा घंटा ऊपर मिलेगा आपको, 30 मिनट्स ऊपर मिलेंगे। पीडीएफ बना के जीमेल पे सेंड करनी है। कौन सी जीमेल पे सेंड करनी है? जो अटेंडेंस लगाएंगे ना, अटेंडेंस लगाने के समय आपको एक जीमेल दिखेगी, आपको एक मैसेज आएगा कि thanks for your marked attendance होगी, उसके नीचे एक जीमेल आईडी होगी U G C O G dot com वाली, उस जीमेल का स्क्रीनशॉट ले लेना है। उस जीमेल पे आपको जब आपका पेपर ख़त्म होगा उतने बजे आपको पीडीएफ बना के जीमेल पर सेंड करनी है। ये मसला है। ये मसला दोस्तों ज़्यादा औखा नहीं है। सबसे पहले आपको फ्रंट पेज फिल करना है। फ्रंट पेज वेबसाइट पर आ गया, जिसके पास नहीं है हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। नेट वाले से फ्रंट पेज का एक पेज निकलवा लेना, बाकी प्रिंट करवा लेना, फोटोकॉपी करवा लेना। ये आपका आ गया front page. Front page examination की जगह आपको लिखना है B.Ed फर्स्ट और 3rd semesters जो भी है। सब्जेक्ट आपको वो लिखना है, पेपर की जगह भी वही लिखना है जो सब्जेक्ट आपका मिडोलॉजी हिंदी जो भी है। कोर्स नंबर आपका क्वेश्चन पेपर पर होता है। बैटरी गई, मुक गई है बैटरी दोस्तों, बैटरी भी मुक जाती है, क्या करना। डेट आपको एग्जाम की लिखनी है। पेज नंबर 1 लिखना ऊपर, ध्यान रखना, पेज नंबर भूल जाते हैं बच्चे, जूजी वाले भूल रहे हैं आप, पता नहीं B.Ed वाले सीनियर स्टूडेंट भूलेंगे नहीं। पेज नंबर 1 लिखना है इस पर, इस पर रोल नंबर, इस पर अपना नाम, father name, examination subject, course number, date, candidate के साइन, बस। और जहाँ पे टोटल नंबर ऑफ पेज कितने यूज़ किए हैं आपने वो भी लिखने हैं। भूल रहे हैं बच्चे, ये नहीं भूलना आपको, आप सीनियर स्टूडेंट हो, फेल हो जाओगे। टोटल नंबर ऑफ पेज कितने यूज़ कर रहे हैं, 40 से ज़्यादा पेज यूज़ नहीं कर सकते आप लोग। आपको कोशिश करनी है कि 15 से ज़्यादा और तीस के बीच बीच में ही पेज यूज़ करने हैं। अगर ज़्यादा पेज यूज़ करेंगे, बड़ी पीडीएफ बना देंगे ना, फिर भी पीडीएफ जाती नहीं है। जिस बच्चे की पीडीएफ वगैरह सेंड नहीं होगी, ईमेल में प्रॉब्लम होगी, वो मुझे टेलीग्राम में या इंस्टाग्राम पे पर्सनल मैसेज कर देना, मैं उनकी हेल्प कर दूंगा। आपका फ्रंट पेज फिल हो गया, समझो सुबह ही आपको अभी ही कर लो फ्रंट पेज, 3rd sem वाले फ्रंट पेज आपने फिल कर लिया, डेट आपको क्वेश्चन पेपर वाले दिन की लिखनी है, ये हो गया। बाकी कुछ नहीं फिल करना, बाकी खोल दे, खाली छोड़ देना। ये फ्रंट पेज फिल हो गया, पेज नंबर 1 हो गया। इसकी पिछली साइड कुछ नहीं लिखना है। इसके बाद आपको निकालनी है अपनी ए फोर साइज शीट्स जो आपने मार्केट से खरीद के लाई हुई है। ए फोर साइज शीट्स कौन सी होती है ये भी दिखा दूं। आप लोग कोई और शीट लेके आ रहे हो छेद छेद वाली, वो ए फोर साइज नहीं है, साइज़ देख लेना है। दोस्तों ये होती है ए फोर साइज़ शीट्स, ये देख सकते हैं इसका साइज़ ऐसी होनी चाहिए, वो शिंडे शिंडे वाली छेद वाली नहीं लेके आ जाना। ए फोर साइज शीट्स ये होती है, आपको भी यही यूज़ करनी है। इस पर आपको पेज नंबर 2 लिखना है, इसकी पिछली साइड भी लिख सकते हैं आप लोग। पेज नंबर 1 आपका फ्रंट पेज, आगे पेज नंबर 2 ये आ गया। इसके ऊपर सिर्फ आपको डेट लिखनी, कोई सिग्नेचर नहीं करने, कोई कुछ नहीं, सिंपल आपको डेट लिखनी है और हर पेज पे डेट लिखनी है और पेज नंबर लिखना है, एक सीक्वेंस सिस्टम बनाना है। फ्रंट पेज 1 हो गया, फिर ए फोर साइज़ 2, इसकी पिछली साइड लिखते हो तो 3, फिर अगली 4, फिर 5, ऐसे कर करके आपको कम से कम 20 से 25 पेज फिल करने हैं। ये होगी आपकी, आपने पेपर लिख दिया, बुक वगैरह से देख दूख के उल्टा सीधा जो नोट्स वगैरह जो आपने बनाए हुए हैं, जो भी सिस्टम खुद से लिखना, खुद से ज़्यादा लिखोगे ना, जितना खुद से लिखोगे उतने मार्क्स मिलेंगे। बाकी ये थोड़ा बहुत हिंट ले लेना है बुक से, और क्या करना है, आप लोग सीनियर सियाने स्टूडेंट हो। बाकी आप बात करें तो आपको बता दें कि चेता नहीं भूलना है। फर्स्ट सेमेस्टर यूजी वाले बहुत चेता भूल रहे हैं, उनको टोटल पेज नहीं लिख रहे कि कितने यूज़ किए हैं, बोलते हैं बाद में चेता भूल गया, वो हो गया, हमें लुभ नहीं रहा था। ये दोस्तों बाद में नहीं करना, टाइम का खास ध्यान रखना है। आपको बता दें कि स्टूडेंट वीडियो नहीं देखते हैं पूरी, और जब जब पेपर ख़त्म होने वाला होता है ना, जब 5 मिनट बचते हैं तो फिर बोलते हैं कि ग्रुप में बोलते हैं जल्दी से लिंक सेंड करो जहाँ पे पेपर सेंड करना है। अब मैंने कोई 500 बार वीडियो में बोल दिया कि पेपर लिंक पे नहीं सेंड करना इस बार, इस बार पेपर आपको जीमेल पे सेंड करना है, जीमेल पे सेंड करना है। जो बच्चे वीडियो नहीं देखते फिर 5 मिनट फिर वो उनका टाइम हो जाता, फेल भी हो सकते हैं। इसलिए आपको बता दें कि ये आपको लिंक हमारा टेलीग्राम ग्रुप में स्टार्टिंग अटेंडेंस का मिलेगा सुबह। इस लिंक पर आप सुबह क्लिक करोगे तो अटेंडेंस लगा पाओगे। क्वेश्चन पेपर का लिंक आपको 8 बजे के आस, क्वेश्चन पेपर का लिंक आपको कितने बजे मिलेगा? 11 बजे। वो लिंक काम कब करेगा? 11:15 बजे। पेपर कब स्टार्ट करना है? 11:30 बजे। उस पर जितना टाइम लिखा होगा, अगर तीन ढाई घंटे लिखा होगा तो 1 बजे तक लिखना है और 1:30 बजे तक पीडीएफ बना के जीमेल पे सेंड करनी है। जीमेल कौन सी होगी? जो अटेंडेंस के समय आपको दिखेगी। आप क्वेश्चन पेपर पर क्लिक करोगे तो इस तरह का ओपन होगा आपका। तो इस आपको बता देंगे, टेंशन लाओ, पे क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ ही हम डाल देंगे ग्रुप में। चलो आप लोगों को बता दें कि आपका पेपर मुक गया, समझो 1 बज गया। पेपर मुकने के बाद आपको सबसे पहले आपको एक और ऐप डाउनलोड करना है। कौन सा? प्ले स्टोर में जाना है। ये सारे डाउनलोड सेम ही करना, मत आप लोग अपना पीडीएफ रीडर रीडर कर लेते डाउनलोड तो फिर जाके जीमेल सेंड नहीं होती। इसलिए आपको सभी बच्चों को प्ले स्टोर में जाना है। आपको कौन सा पीडीएफ बनाने के लिए कौन सा ऐप डाउनलोड करना है, डॉक्यूमेंट स्कैनर कौन सा, document scanner made in India वाला, ये नहीं कागज़ वाला नहीं, मेड इन इंडिया वाला ये है नीचे, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। हमने इंस्टॉल कर लिया है, आप लोग ऐसे इंस्टॉल करना है। फिर आपको फ़ोटो क्लिक करने हैं सबके, फ्रंट पेज का फ़ोटो क्लिक करना, फिर अगले पेज का, जितने पेज है एक सीक्वेंस में फ़ोटो क्लिक करना है। फिर अपने डॉक्यूमेंट स्कैनर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है गैलरी पे, और गैलरी पे क्लिक करने के बाद आपको ये देख सकते हैं आप लोग को पीडीएफ बनाना है। पीडीएफ की बात करें, ये देख सकते हैं ये ऐसे पेज होंगे आपके। हम भी एक पीडीएफ बना रहे हैं, ये देख सकते हैं ऐसे एक फ्रंट पेज, फिर एक नंबर दो तीन चार पाँच छः, जितने भी पेज होंगे, ज़्यादा पेज नहीं कर देना, ज़्यादा करोगे तो लंबी पीडीएफ हो जाएगी, फिर जाती भी नहीं है। सोलह पेज लिख लिया, सोलह डन, ये सोलह डन पर क्लिक करना है। ये ऐसे चक्का घूमेगा, चक्का घूमने के बाद आपको ये नेक्स्ट पे जाना है। ये इसको आप अगर आप कई बार बेड भी ले लेते हो आप लोग, शीट बेड शीट्स वगैरह, उसको थोड़ा सा ये ऐसे घुमा सकते हैं आप लोग इसको पूरा सीक्वेंस में। फिर आपको ये नेक्स्ट में जाना है। नेक्स्ट में जाने के बाद इसका कलर हो जाएगा दूसरा ब्लैक, ब्लैक नहीं करना, इसका कलर नॉर्मल रखना है, सारे पेज का नॉर्मल कलर रखना है। और ये देख सकते हैं थोड़ा टाइम लगाएगा, बाकी वीडियो बीस मिनट्स का तो होगा भाई। ये कलर आपको नॉर्मल कर देना है, ये हो गया नॉर्मल ओरिजिनल, पूरी पीडीएफ ओरिजिनल करके आपको इस पर क्लिक कर देना है। हम नहीं कर रहे ओरिजिनल, आपको कर देनी है। बाकी ये देख सकते हैं ये हो गया आपका पीडीएफ सिस्टम जो हो रहा है ना, चक्का घूम रहा है। जैसे आप लोगों को बता दें कि प्रॉपर तरीके से एग्जाम देने, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आधा घंटा बहुत होता है पीडीएफ बनाने के लिए। ये एक फिर आपको ऐसे आएगा, ये डॉक्यूमेंट स्कैनर आपने अभी बनाया, ये एक मई वाला मैंने अभी बनाया ना थोड़ा सा, ये देख सकते हैं इसको ओपन करना है पीडीएफ। ये देख सकते हैं नीचे बैक एडिट, ये ओपन हो गया। ट्राई करना घर में ऐसे ही बनाना पीडीएफ। ये हो गया ओपन, मैंने एक ही पेज चेंज किया, आप बाकी भी कर सकते हैं। फ्रंट पेज ये सारे हो गया। फिर आपको कंप्रेस करना है, अगर कंप्रेस नहीं करोगे तो पीडीएफ जाएगी नहीं। ये है ना कंप्रेस, कंप्रेस अगर आपने शॉर्ट कम पेज यूज़ किए हैं तो फिर कंप्रेस करने की ज़रूरत नहीं, पर कंप्रेस इसलिए करते हैं ताकि साइज़ थोड़ा कम हो जाए पीडीएफ का। ये देख सकते हैं इसको ऐसे कर देना, ले आना खींच के कंडा कितने तक, सत्तर उनहत्तर, ये देख सकते हैं तिरसठ तक ले आ सकते हैं। बाकी पढ़ पढ़ा भी जाना चाहिए ना, ये थोड़ा सा और कम कर सकते हैं आप लोग। बाकी देख सकते हैं इतना कंप्रेस करके थोड़ा सा, उसके बाद आपको क्या करना है, सेव नहीं करना, शेयर करना। ये होगी शेयर, शेयर पर जैसे शेयर आपको हो जाएगा। शेयर करने के बाद आपको कहाँ पे जाना है, व्हाट्सएप पर नहीं करना, जी मेल पे करना है। जी मेल पे करने के बाद आपको यहाँ पहुँच जाएंगे आप, आपकी आईडी ऊपर आएगी। टू की जगह आपको कौन सी आईडी लिखनी है, यो सी ओ ई वाली, जो आपको अटेंडेंस लगाते समय सुबह ही मिल जाएगी आईडी, वो आईडी यहाँ पे फिल करनी है। आपको इस आईडी फिल नहीं करनी, पहले आपको कंपोज में लिख लेना है। कंपोज में अपना नाम, अपना नाम पत्र लिखना है, अपना नाम, अपना रोल नंबर और अपना सब्जेक्ट लिखने के बाद B.Ed फर्स्ट या 3rd sem जो भी है, ये, ये यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट स्कैनर दिख रहा है ना, इसको क्लिक करने के बाद इसको काट देना। इसमें लिखना है B.Ed, जो भी बेड लिखो रहा है दोस्तों, B.Ed 3rd sem, B.Ed 3rd sem regular हो तो रेगुलर, सब्जेक्ट का नाम लिख लेना है, प्राइवेट हो प्राइवेट, आगे जम्मू यूनिवर्सिटी लिख देना है, पूरा बनका शनका के लिखना है ताकि जम्मू यूनिवर्सिटी ऐसे जल्दी से लिख के फिर टू की जगह आपको मैं कोई और आईडी फिल करता हूँ, मैं अलग से कोई आईडी फिल कर देता हूँ, मैं क्या कर दी। ऐसे करके आपको ये पूरा लिख के डाटा शाटा अपना नाम पत्र आपको किस पे क्लिक करना है, ये ऊपर एरो दिख रहा है ना, ऊपर कंपोज के आगे देख सकते हैं ब्लू कलर का, इस पे क्लिक करना है आपको, बस फिर कट देना, आपको कुछ नहीं दिखेगा। आपने सिंपली जाना है वहाँ पे, कहाँ पे आपने जाना है, जीमेल ओपन करनी है। जीमेल ओपन करने के बाद आपको देख सकते हैं, जीमेल ओपन करने के बाद ऐसे आएगी, ये सर्च इन मेल, ऊपर तीन डंडे दिख रहे हैं, फिर नीचे आना आपको सेंट में जाना है, ये है सेंट। सेंट में जाने के बाद आपको देख सकते हैं ये हमने अभी B.Ed वाली पीडीएफ सेंड की, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। ये पीडीएफ ब्लू देख रहा है ना रेड कलर में, ये ऐसा दिखेगा और आपकी पीडीएफ यूनिवर्सिटी के पास चली होगी, चली गई होगी। आप देखते हैं कि पीडीएफ गई है कि नहीं। हम दूसरी ईमेल आईडी में चेक करें, अगर हम दूसरी ईमेल आईडी में चेक करें कि पहुंची कि नहीं, ये देखो पहुंच चुकी है पीडीएफ जो मैंने अभी सेंड की है। ये दूसरी ईमेल आईडी है, ये नहीं, ये देख सकते हैं। अगर इधर से डाउनलोड करेंगे तो ये पूरा सेम उसी तरह से पीडीएफ पहुँची हुई है, ये देख सकते हैं। ये इसी तरह से आपकी आईडी होगी, इस तरह से आप लोग पेपर भेजना है। और इसके हार्ड कॉपी जो है, इसके, इसको नहीं खिलार देना उधर, हार्ड कॉपी ये होगी, हार्ड कॉपी इसको अपने कॉलेज में सबमिट करवाना है। और सबमिट करवाते समय आपका वाइवा लिया जाएगा और वाइवे के लिए आपको अपने कॉलेज वाले बता देंगे, वाइवा आपके कंसर्न कॉलेज वाले ही लेंगे। और आपको बता दें कि वाइवा आपको ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, आसानी से सारे बच्चे पास हो जाएंगे। जो जो बच्चा पीडीएफ सक्सेसफुल टाइमली सेंड करेगा। अगर आप वो सोचेंगे कि हम पेपर ख़त्म हो गया, हम तीन तीन घंटे शाम को इवनिंग को कई चार बजे कोई पाँच बजे सेंड करोगे, वो आपकी मिस्टेक होगी। जो ग्रुप में आएगा प्रॉपर तरीके से अपडेट्स करेंगे। अठारह मिनट्स का वीडियो हो गया, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड वीडियो, इतना आसान नहीं रहता बनाना, सरदर्द सिस्टम बनता है, बट फिर भी आपको बता दें कि हम कवर कर रहे हैं और ऑल राउंड इन्फॉर्मेशन होगी। इसके बाद मैं Online Exam कैसे देने हैं स्टेप टू स्टेप वीडियो नहीं क्रिएट करूंगा, सिर्फ नॉर्मल हेल्प आप लोगों की की जाएगी। I hope आपको वीडियो समझ आ गई होगी और आप लोग शेयर करेंगे, सपोर्ट करेंगे। फ्यूचर टाइम आपके कॉलेज में भी विजिट करेंगे हम B.Ed के फर्स्ट और जब आपकी ये B.Ed के सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर की क्लासेस लगेंगी आपके नज़दीकी कॉलेज, हम डिस्ट्रिक्ट कठुआ से हैं, जीडीसी कठुआ से हमने ग्रेजुएशन की है। फिलहाल B.Ed की पढ़ाई तो मैंने नहीं करी, बट आप लोग थोड़ा अपडेट्स करें यूनिवर्सिटी का, आप लोग सपोर्ट करें और आप लोगों को अपने चैनल के बारे में, अपने एक्सपीरियंस के बारे में और अपने बारे में बताएंगे। कभी फ्यूचर में मौका मिला आपके कॉलेज में आने का, तो हम फिलहाल डिग्री कॉलेज में तो आते जाते हैं, बट B.Ed के कॉलेज में नहीं कभी गए। तो चलो आप लोग अगर सपोर्ट करेंगे, आप लोग हमारे चैनल में आएंगे, हमारे पेज में आएंगे, तो ज़रूर कोशिश करेंगे। ऑल द बेस्ट. शेयर करना इस वीडियो को देख के, बाकी स्किप वगैरह कर सकते हैं आप लोग। बीस मिनट्स तो नहीं होते किसी के पास पास है आजकल, बट कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है दोस्तों Online Exam इतना आसान नहीं। बट दोनों लिंक हमारे पास होंगे जो कि स्टैंड अटेंडेंस लगाने का और क्वेश्चन पेपर का। क्वेश्चन पेपर का लिंक जो है वो कल ही ऑफिशियल वेबसाइट पर भी अपडेट होगा और हमारे ग्रुप में भी। ऑल द बेस्ट. हमने फर्स्ट के भी एग्ज़ाम करवा दिए हैं ऑनलाइन, थर्ड के भी और फिफ्थ के भी, अंडर ग्रेजुएट्स के, इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स के भी, नर्सिंग के भी, सभी के अटेंडेंस लिंक और क्वेश्चन पेपर लिंक प्रोवाइड करवाए हैं टाइमली। पिछले दो महीने से कंटिन्यू सरदर्द बना है और बाकी ये सरदर्द जल्द कंप्लीट होने वाला है। बट ग्रुप ज्वाइन करने से पहले रूल एंड रेगुलेशन पढ़ लेना, किसी को पर्सनल मैसेज या इस तरह का कार्रवाई नहीं। ग्रुप में स्ट्रिक्ट एक्शन है, काफ़ी ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट एक्शन है, ये बता रहा हूँ।